सब्सक्राइब करने जा रहे हैं तो सबसे पहले हम डिसकस करते हैं बच्छो इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हमारे पास क्या होता है तो इस तरीके से में इसे समझना है कि जैसे आएनजेशन अनरजी क्या था एनरजी रिक्वार्टो रेओं आव यहांटो मोटन करें तो जब हम किसी वह एक्स्टर एलेक्रों को एड़ करहें और नूटल गेसिए इनूरे तो हम क्या करेंगे उसमें तो उसमें क्या होगी कुछ amount of energy क्या होगा रिलीज होगा और उसी को हम क्या कहेंगे electron affinity ठीक है तो इसको कैसे define करते हैं it is defined as the amount of energy released ठीक है यहां पर इंपोर्टेंट वर्ड है जैसे हमारे पास आइनर्जिशन energy के case में क्या होता था it is the amount of energy required ठीक है यहां पर क्या है energy released when an extra electron is added to neutral gaseous atom to form the gaseous negative अब लुकर इसका मतलब क्या है add to neutral gaseous atom to form the gaseous negative इसका मतलब है बच्चों कि हमारे पास एक neutral gaseous atom मैं suppose करो x ठीक है suppose कि हमने हमारे पास x है अगर इसमें एक electron अगर हम add करेंगे तो हमारे पास क्या बनेगा x negative ठीक है तो क्या बनेगा negative gaseous gaseous negative iron की formation इसका मतलब यह है कि हमारे पास एक neutral gaseous atom है ठीक है और उसमें जब हम electron के addition करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा gaseous negative iron की formation हो जाएगी और इस process में जितने amount energy का release होगा उसे हम क्या कहेंगे electron affinity ठीक है तो यह चीज़ हमें clear हो जाने चाहिए कि electron affinity सबसे पहले होती गया it means इसमें हम क्या कर रहे है electron की addition कर रहे है उसके बाद है factors affecting electron affinity ठीक है factors affecting बच्चों हमेशा ही जैसे हमने atomic size में फिर ionization energy में बात की तो किसकी बात करेंगे atomic size and nuclear charge की ठीक है तो देखो atomic size पे electron affinity कैसे depend करती है अब देखो हमारे पास two items है suppose करो two items है a और b ठीक है अब देखो a atom का size क्या है small है b atom का size मान लो कि हमारे पास large है ठीक है यह मानने के लिए आपको ठीक है समझने के लिए हमानना है आप देखो जिस atom का size small होगा ठीक है तो उसमें अगर हम extra electron की addition करेंगे तो उस electron के लिए nucleus का जो force of attraction होगा वो ज्यादा होगा as compared to atom B ठीक है क्योंकि जो आपके पास electron आएगा ठीक है extra electron आएगा सुपोज करो हमारे पास a atom में कितनी shells है बच्छो a atom में हम मान लेते हैं हमारे पास three shells ठीक है और जो आपके extra electron आएगा और यहां पर किसमें आएगा फिफ्ट शेल में आएगा तो थर्ड शेल वाले electron के लिए ठीक है एलेक्टों कर न्युक्लियस का force of attraction जाद होगा है फिफ्ट वाले के लिए थर्ड वाले के लिए क्योंकि यह क्या है थर्ड शेल है तो इसका मतलब क्या है कि जिस एक्टम का साइज हमारे का स्मॉल होगा उस केस में जो चांसित ओफ एडिशन ऑफ electron है वो क्या होंगे जाद होंगे क्योंकि उसको असानी से क्या कर लेगा अगर सानी से असाप्ट कर लेगा वह उसे ठीक है क्योंकि हाँ पर क्या बगार आने वाले लेक्टरन को उसे फोर्स ओफ अच्टरेक्शन चाहिए जितना नुक्लेस और नुक्या झाप ट्रेक्शन आपूतना ही स्टेबल लुगा ज़िए हम क्या लिखते हैं आईज ना अटामिक साइस इंक्रीज इस पूर्स decreases, ठीक है, it means we can say that electron affinity is inversely related with atomic size, कि जैसे जैसे atomic size increase होगा, electron affinity decrease होगी, ठीक है, उसके पार second factor है हमारे पास nuclear charge, ठीक है, nuclear charge क्या force of attraction, तो यह तो obvious से बात है कि जितना ज्यादा nuclear charge होगा, उतनी ही tendency extra electron को gain करने की ज्यादा होगी, ठीक है, as the nuclear charge increases, electron affinity also increases, ठीक है, तो यह two factors को में धिहान में रखना है, अब बच्छो, down the group, down the group हमारे पास trend क्या रहेगा, कि हमें यह चीज़ स्टडी करने है, decrease होगी, electron affinity या increase होगी, ठीक हो, down the group हमारे पास क्या हो रहा है, size increase हो रहा है, ठीक है, अगर size increase हो रहा है तो electron affinity क्या होगी, decrease होगी, ठीक है, क्यूकि size increase हो रहा है, हमें यह हम पर सब्ड़ाई है कि अगर size increase हो रहा है, तो incoming electron के लिए, जो force of attraction क्या होगा, अगर उप होगा, तो electron affinity decrease हो जाएगी, ठीक है, तो इस के लिए हमारे बास exception है, ठीक है, बड़े तो अपुस्टाइब कासे हैं अब हैं व्ह transforms में हमारे पास आली में की उ अखो Chenasic सबसे जाता है रूट आठे एक्सप्येटलर क्या है होना है यसे यह करें भर डिक्रीज करें होना нуж्साइब कि आपने हैं पे पिढ़ा जो क्योंकि सовать यो रहा है तो यह पर सकें तो मारे पास expected order क्या हो न अच्छी है फ्लोरीन के लिए electron affinity सबसे जाद होनी चाहिए और iodine के लिए सबसे कम होनी चाहिए ठीक है बट जो actual order है electron affinity का वो क्या है बच्छो तो फ्लोरीन ठीक है electron affinity of chlorine is more than fluorine and then bromine and then iodine ठीक है तो इसके लिए इसके लिए इसके लिए बच्छो किते है कि जो फ्लोरीन है ठीक हमारी periodic table में जैसे कि हमने study किया है जो फ्लोरीन का साइज है वो क्या है smallest size फ्लोरीन एटम का size सबसे small size होता है फ्लोरीन एलिमेंट का इसके smallest size की विजय से वहाँ पर क्यों जातिया electron electron repulsion वेलर take place अब दोको florene की लेक्ट्रन एलेक्ट्रfte केसे होगी दो फ्लोर यो टोमिक नंबर दी का में लाइन ना है 7 अब incoming एक electron आना है ठीक है तो अगर हम इसको इस तरीके से draw भी कर सकते है न फ्लूरीन ठीक है इसके outermost electrons कितने हैं 7 ठीक है जब एक electron को और आना है ठीक है एक electron को और पहले से यह क्या पड़े हुए यह आपर three lone pair of electron और एक ही electron तो यहां पर क्या होता है incoming electron और in electrons के बीच में क्या जाती है force of repulsion हो जाती है ठीक है क्योंकि smallest size की विज़े से जैसे आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि suppose करो कि हमारे पास क्या है एक किसी का घर मतलब बहुत चोटा है ठीक है अजस्मेंट क्या हो जाएगी डिफिकल्ट हो जाएगी पर यहां पर फाइव और शिक्स रूम अवलेबल है तो वहां पर अगर दू गेस्ट हो रजाए या एक गेस्ट हो रजाए तो आने से भी भीड़बार नहीं हो ठीक है यह चीज़ समझने के लिए मतलब यह एक्जा यह लिफिये क्या हो जाएगी उन्हेर चोल्ड्र के बीच में हो जाएगी जब इसलिए उसकी फान वियरव रही कि ब्रह्मीन और व्याजरण क्यों व्याता है ओक оч्रॣता व्यालियं के लिए सब से जादा रहेु नहीं एसा नहीं होता क्योंकि जो chlorine है chlorine के पास chlorine का size इतना sufficient होता है कि वो असानी से electron को gain कर सकता है ठीक है और यहाँ पर इनका size बहुत जादा हो जाता है और हमने पढ़ाए कि जैसे size increase होता है तो electron affinity decrease करती है ठीक है तो यह सिर्फ effect किस case में जाएगा only chlorine की electron affinity chlorine से कम होगी बाकी bromine और iodine से कम नहीं question है कि unexpected order हमें क्यों मिलता है due to smallest size of fluorine more electron electron repulsion will takes place ठीक है therefore fluorine has lower electronegativity as compared to chlorine chlorine element तो chlorine से कम हो जाती है ठीक है तो हमारे पास यह third property थी electron affinity इसी तरीके से बहुत सारे questions आएंगे ठीक है हम बाद में उसको discuss भी करेंगे उसके बाद बच्छों हमारे पास fourth property आती है electronegativity ठीक है electronegativity अब दूकर electronegativity कहा है जैसे हम वैसे हम यह बोलता है ना कि जैसे हाइड्रोजन है एक सील ठीक है तो यहां पर क्यों होता है एच के ओपर डेल्टा पॉसिर्टीव दाता है चार्ज ठीक है जो बहुत है और एक सील के ओपर negative क्यों विकॉस क्लोरीन इस more electronegative than hydrogen हम कहते है कि जो क्लोरीन है वो क्या है more electronegative है ठीक है hydrogen से तो electronegativity को हम बच्चे कैसे define करते हैं इट इस ता टेंडेंसी ओप एन element to attract the shared pair of electron towards itself in a covalent bond ठीक है देखो Excel के भीच में क्या थी covalent bond थी ठीक है covalent bond थी तो यह bond कितने electron से बनिये दो electron से बनिये तो क्लोरीन की tendency क्या है इन electrons को अपनी तरफ attract करने की जादा है as compared to hydrogen ठीक है तो कि पूरा का पूरा इस electron को गेन कर लेगा ठीक है यह करने की टेंसी नहीं है सिर्फ shared pair of electron को अपनी तरफ attract करने के टेंसी को किसी भी element की उसे हमके कहते है इलेक्ट्रो नेगटिविटी ठीक है तो बड़ा इंपोर्टेंट डिफरेंस आता है पर इस की टेंसी है सिर्फ एक इंडविजल एल्यमेंट की टेंसी है सिर्फ एलिमेंट्स ने कोई भी वांड नहीं बनाया हुआ पर इलेक्टो नेग्तिविटी क्या है इलेक्टो नेग्टिविटी इस अप्रफर्टी ऑफ जब इन्डिवीजुल बड़ा इंपॉर्टन डिफरेंट्स अर्व इसके अंदर क्या है बच्छो नेध्टी सिलेक्टोनेग् तो इसके पर positive charge हो जाएगा positive charge किसी भी element पर जितना भी होगा तो वो क्या चाहेगा कि वो electron उसको electron मिल जाए ठीक है it means उसकी जो tendency है electron को अपनी तरफ attract करने की वो increase होती चली जाएगी for example iron 3 positive ferric iron has higher electron negativity as compared to ferrous iron Fp2 positive ठीक है यह experimental values है और हमारे पास जो periodic table में जो trend होता है periodic table में जो fluorine है वो क्या है सबसे most electronegative element and cesium is the most electropositive element ठीक है अब देको यहाँ पर electronegativity का जो हमारे ट्रेंट करते हैं ठीक है down the group electronegativity decreases ठीक है cesium is the most electropositive element and and electronegativity increases across our period and fluorine is the most electropositive element fluorine की electronegativity 4 होती है ठीक है तो fluorine हमारे पास सबसे ज्यादा electronegative element है most electronegative element है प्रियोरिटेबल का और cesium के है most electropositive element है ठीक है तो इस तरीके तो हमने 4 properties की है 4 properties बड़ी important properties है उसके बाद हम करते हैं फिफ्ट प्रोबर्टी दाट इस बेलेंसी तिक है अब बेलेंसी क्या है हमने lower classes में भी study किया है बेलेंसी क्या होते है इट इस दा combining capacity of any element is known as a balance बेलेंसी में हमने क्या क्या हमें इसका time discuss करना है कि down the group क्या होगा अख्रहोस पीरियड क्या होगा डाउन दा गूरूप के लिए हम first first group consider करते हैं और क्या करते हैं एंसके पीट को consider करते हैं ठीक है तो फिक वच्चो जैसे हम इसकी 10 की वेलेंसी को हम करते हैं इसकी वेलेंसी वन sodium की वैलन सीवन वैंनट वीडियम की वदैस्यश्था गीफ सुन विलन सीट स्रीह आपट्रत है वाइनलसीत उंटन स्रीश माइन स्यं से स्ट माइन साइट शòng जास मिलेंस वन पत्रता है नैट2 अटेजिक अरृऊ-टम़ोम जर्टल आता है यह जो लिया को कैसे डिफाइन करते हैं it is a combining capacity of any element is called valency तो down the group valency remains same and across a period हम क्या देख रहे हैं valency first increases up to carbon and then decreases ठीक है तो यह चीज़ हो जाएगे और यह हमारे पास noble gases होती है ठीक है inert gases है जो 18 ग्रूप में present होती है उनकी valency के होती है zero ठीक है because they do not react with another elements अब दिखो यह पर chemical reactivity बढ़ी अच्छी प्रोपरिटी है chemical reactivity समझने वाली चीज़ है इसको दिहान से समझने हैं chemical reactivity का मतलब क्या होता है सबसे पहले को हमें यह समझने chemical reactivity का कर रहा है की कोई भी element किसी दूसरे element के साथ कैसे react करता आप क्या करेंगे थो हम सबस्सक्राइब करकेब 258 ईसका क्या क्या करेंग वहां कि अगर फिद्र conoda कर रहा है ताय फिर है कि लूज कर में वहर। तो ड्यूद ड्यू Questions के तिनसी लिक्तोन को pre-perl models कर ने कि अज़ने के लूज करने के होती है तो इन में थे हम उच् STOP यह करते हैं क्यां एल्किली मैटल होती तदेंच शों खोग कि टिने सी होती है स्लिस तो लूस तो हम क्या कहेंगेकिवलिटी इन साक्या प्लूर्ट धोन्थम सब्सक्राइब ग्रूब करने की जाधे हो जाएगी लेक्टरॉन को लोज करने की यृदे होजाएगी इनग्रीट हुज जाएगी है जोपके मारे पास क्या होता है हैहलोजन के केस में यहां को लूस करने की और हमारे पास हमें इस करना है इलेक्ट्रों को गेन करने की टेदंसी कि सबसे जाता होगी आपके पास टिक है फ्लोरीन के लिए हम क्लोरीन के लिए जासे उसमें यहां पे क्याईगी कैमिकल एक्तिविटी डिकरीजन रिष्ट करने हैं तो इसलिए आहमें यह नहीं सोच ना कि जो down the group है हमेशे chemical activity increase होगी फिर decrease होगी वो depend करता है वो elements कौन से है वो metals है या फिर वो non-metals है ठीक है तो non-metals के case में reactivity क्या होगी decrease होगी down the group और alkaline metals metals के case में क्या होगी reactivity increase होगी down the group ठीक है तो इसने हमने लिख रहा है है halogen react chemically by gain of electrons and the tendency to gain electron decreases down the group therefore chemical reactivity decreases down the group ठीक है उसके वाद हम next and last property हम discuss करते हैं that is metallic character metallic रेक्टर विच्चों क्या होता है tendency to lose electron is known as metallic character metals क्या होते है tendency to lose electron ठीक है आप देखो for example हमारे पास यह question है boron, aluminum, gallium, indium, thallium हमें यह elements given है और हमें बताना है which metal is most metallic in nature कोंसी metal है जो सबसे ज्यादा metallic है nature में तो देखो down the group हमारे पास क्या हो जाएगी metals है ठीक है और metals की tendency के होती है electron को lose करने की होती है तो हमें यह देखना है कि जो सबसे ज्यादा इन में से इन battles में से सबसे ज्यादा tendency किस element के है ठीक है तो down the group size क्या हो रहा है सबसे हैं बहुत सारे questions बन सकते हैं जैसे अब metallic करेक्टर को इस तरीके से पूछा जा सकते हैं कि basic character होता हो तो basic character भी वही होता है से जैसे metal oxides के होते हैं basic nature non-metal oxides के होते हैं acid की nature तो इसके विहाब पे इसके उपर question बन सकते हैं तो इसे हम फिर बाकी चैसे कुछ questions को ठीक हम बाद में discuss करेंगे अब दिखो हमारे पास ही हमने जो properties किया इनने पहले अच्छे से समझना ठीक है अच्छे से करना थाकि आपको फिर कुछों questions होंगे questions तब ही सोल होंगे अगर आपको यह चीज़ें आपके mind में होगी तो हमेशा यह चीज़ है कि आपको बिल्कुल basic concept अच्छे से clear होना चाहिए कि nuclear charge क्या होता है atomic size क्या होता है विलिंसी क्या होती है विलिंस इलिक्टॉंस क्या होता है चाहिए